जबलबुर पुलिस ने बिना हेलमेट वाहन चलाने वाले करीब 1602 पहिया वाहन चालकों के विरुध कारेवाही की है जिन से 3,94,500 रुपय का जुर्माना वसूल किया गया है दरसल विसेस अभियान के तहट जागरुकतारत के माध्यम से संसकार धानी वासियों को यातायात नियमों के प्रति जागरुक किया जा रहा है वही नियमों का उलंगन करने वालों के विरुध चालानी कारेवाही भी की जा रही है सहर और देहात के थानों के द्वारा चेकिंग पॉइंट लगा कर चेकिंग की जा रही है और यातायात नियमों का उलंगन करने वालों की विरुद्ध कारेवाही जारी है पुलिस सदिक्षक सिधार्थ बहुगुडा ने बताया वाहन चलाते समय यदि सही तरीके से यातायात नियमों का पालन किया जाए तो पचास दिल सत दुरगटनाओं को टाला जा सकता है हम हमेशा यातायात नियमों की जानकारी रखते हुए भी अदेखी करते हैं जैसे कि हम जानते हैं कि वाहन को तेज गत्से नहीं चलाना चाहिए लेकिन हम फिर भी वाहन तेज चलाते हैं वाहन चलाते समय हेलमेट एवं सीट बेल्ट नहीं लगाते हैं जबकि सड़क दुरघटना में मरने वालों की संख्षा हत्यावा अन्य कारणों से मरने वालों की संख्षा की तुलना में काफी अधिक होती है हेलमेट ना लगाने की कारण सड़क दुरघटनाओं में हैंड इंजरी से 82 प्रतिसत मृत्य हो रही है फिर भी हम यातायात के नियमों के प्रती वाहन चलाते समय लापरवाही बर्दते हैं उन्होंने दो पहिया वाहन चलाते समय वह सवार होते समय सिर पर ISI मार्क वाला हेलमेट पहणने की अपील की है जिस सरक दुर घटनाव से बचा जा सके